एक नायरा नाम की लड़की अपनी मा सुभासनी के साथ खुशी-खुशी रहती थी, पर कुछ इदिनों में उसकी मा थोड़ी से चर्चड़ी हो रही थी, हमेशा उससे लड़ती-जगरती रहती थी, अब नायरा कापी उदास-दास रहने लगी थी, सारे दिन उसकी मा उससे लड़ती रहती थी, तब ही एक दिन नायरा कहती है, अरे मा, तुम सारे दिन मुझसे लड़ती रहती हो, क्या हो गया है तुम्हें? माँ आपको क्या हो गया है, आप चाहती नहीं है कि मैं आपके साथ रहूं, आप मुझसे हमेशा लड़ती जगर्ती ही रहती हैं मैं यहां से जा रही हूं और विए घर चोड़कर दूसरी जगहे चली जाती है तब एक दिन नायरा होटल में खाना खा रही होती है तब ही वह उसको याद आता है कि अरे मैं तो पैसे घर पर ही भूला आई तब ही वह होटल के मैनेजर से कहती है अरे मेरे पास पैसे नहीं है मैं तुमको अगली बार दे दूँगी तब ही वह कहता है अरे पैसे नहीं है तुम्हारे पास तो तुम बर्तन दोने के लिए तयार हो जाओ तभी वहाँ पर एक कार्थिक नामकलड का यह सब देख रहा होता है और वह उनके पास आकर उनका बिल चुका देता है और तभी दीरे दीरे नायरा और कार्तिक में दोस्ती हो जाती है अब वह कई जगे मिलते रहते हैं उनमें ऐसे ही दीरे दीरे प्यार हो जाता है एक दिन नायरा अपनी मा सुबासनी से कार्तिक को मिलवाने जाती है अब जब वह अपनी मा से मिलवाने ले जाती है तब उसकी मा गुसा होने लगती है और कहती है हाँ यस मामूली लड़के से मैं तुमारी शादी करवाऊंगी कभी नहीं और तभी वहाँ से नायरा चली जाती है और नायरा और कार्तिक दोनों एक मंदर में शादी कर लेते हैं अब वहाँ अपने दोनों कुछी-कुशी रहने लगते हैं कई दिनों बाद उनके दो जुड़मा बेटियां पैदा होती है जिनका नाम वहाँ अंशु और मीरा रखती है वहाँ दोनों अपनी मा जैसी बहुत ही कूपसूरत बेटियां होती है तभी कुछ दिन ऐसे ही बीत जाते हैं और एक दिन सुबास ने उनसे मिलने आती है तभी वह कहती है अरे ये लड़कियां तो बहुत सुन्दर हैं बिल्कुल मेरी बेटी जैसी पर ये कार देख बिल्कुल अच्छा नहीं देखता और ना मुझे ये पसंद है मुझे ऐसा करत कि नायरा के जाने के बाद मैं इन सब को मार देती हूं तभी वह नायरा चली जाती है वहां से उसके बाद वह कार्दिक से कहती है बेटा मैं इन बच्चीयों के लिए कुछ लेकर आई हूं चलो मेरे साथ मैं ये देना चाहती हूं तभी वह उनको ले जाती है और वहां पर एक गुफा में उनको बंद कर देती है तभी वहाँ पर एक चुड़ेल होती है और चुड़ेल उनको जैसे ही माणने वाली होती है तभी वह लड़कियां जादू से बड़ी हो जाती है और अपनी तुरंती बदला ले लेती है और अपने पापा को घर ले आती हैं तभी वोई अपनी मा को पूरी बात बताती है और सब लोग पहले जैसे कुशी-कुशी रहने लगते हैं गोपी नाम की लड़की अपने पती एहम और अपनी सास कोकला के साथ रहती है वह सब बहुत कुछी कुछी रहते हैं अभी गोपी की साधी को कुछी दिन हुए थे तब ही एक दिन उसकी सास उसके पास आती है और कहती है अरे बेटा जल्दी से फ्रेस हो जाओ मैंने तुम्हारी लिए तुम्हारी पसंद का हलवा बनाया है तब ही गोपी कहती है अरे मा आप क्यों परिसान होती है आपने जितना काम कर लिया उतना कर लिया अब मैं आ गई हूँ आप के चिन में मज जाय कीजिए तब ही उसकी सास कहती है अरे बेटा मैं आते ही तुम पर थोड़ी काम डाल दूं अभी तो तुम्हारी नई नई शादी हुई है तो मैं गूमने फिंडने जाना चाहिए अपने पती के साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए अभी तुम छोटी बच्ची हो अभी अपनी आराम से मजी करो उनका ही दिन है तभी वह कहती है ऐसा करो तुम हनिमून पर चले जाओ मैं शुमला के टिकेट बुक अभी करवा देती हूं बताओ तभी उसकी बहु कहती है अरे मा जैसा आप ठीक समझें तभी एम कहने लगता है अरे आप तो ऐसी लग रही हो जैसे मा बेटी बात कर रही है सास बहु वाला तो कुई बात ही नहीं है तभी वह सब लोग हसने लगते हैं और खुश होने लगते हैं अब कुछ दिन आराम से बीत जाते हैं तभी एक दिन उनकी खुशी का टिकाना उनकी खुशी के दिन मातम में बदल जाते हैं जिस काड़ी से एहम जा रहा होता है उस गाड़ी का एक हो जाती है तभी विचारी गोपी बहुत अकेली रह जाती है तभी उसकी सास कोकला एक दिन उसके कमरे में आती है और उससे कहती है अरे बेटा अब यूहीं सारा दिन ऐसे ही पड़ी पड़ी जिंद्ध की कार देगी क्या ऐसा कर तू अपने घड़ चली जा और दूसरी अब रात हो जाती है तभी नाइरा को उल्टिया होने लगती है तभी नाइरा-और, डॉक्टर को भूह लगती है आप डॉक्टर कहता है आप प्रेगनेंसी टेस्ट कीजिए तभी वह प्रेगनेंसी टेस्ट करती है तो उसे पता चलता है कि वह मा बनने वाली है इसकी खुशी का टिकाना नहीं रहा था तभी वह अपनी सास के पास उसको खुशकवरी देने जाती है तभी उसकी सास कोकिला क किसी सा फॉन पर बात कर रही होती है अरे अपने बेटे के कार के ब्रेक फैल तु मैंने ही करवाए थे हाँ अरे उस सोतेले बेटे का मैं क्या करूँगी उसकी जायदात लेने के लिए तो मैंने उसे इतना बड़ा किया था और मैं उस गोपी को भी टिकाने लगा दूँगी तभी यह सब गोपी सुन लेती है और उसे कहती है अरे तो तुमने मेरे पती को मरवाया है अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगी मैं अभी पुलिस के पास जाती हूँ तभी कोकला उसको पगड़ देती है और एक कमरे में बंद कर देती है और कहती है अब तुने बहुत जी लिया अब तेरे मौत के दिन आ गए और अपने भाई को फोन लगाती है अरे मैंने उस गोपी को कमरे में बंद कर दिया है तुम जल्दी आ जाओ हम उसको ठिकाने लगा देंगे तभी गोपी कड़की से कूट कर भाग जाती है और जाकर पुलिस में जाती है तब वहाँ देखती है कि पुलिस बात कर रही होती है अरे आपकी बहु के बारे में आपने बताया है आने दो से जैसे ही आएगी मैं उसका और उसके बच्चे को दोनों को ठिकाने लगा दूँगी बस आप मेरा हिससा याद रखना और यह सब सुनकर गोपी भाग जाती है अब वह मेनत मजदूरी करकर अपना पेट पालती है कुछ दिने से ही बीत जाते है और वह एक बच्ची की माँ वन जाती है जिसका नाम वह विध्या रखती है अब दोनों माँ बेटी अपना मजदूरी करकर पेट पालती है अब उसकी बेटी कुछ बड़ी हो गई होती है तभी एक दिन उस फ्यक्टरी का मालक आ जाता है जिसमा गोपी काम करती थी अब वह कहता है अरे कोई कोकला नाम की ओरत आई थी और तुम्हारे बारे में पूछ रही थी गोपी पर मैंने उसको तुम्हारे बारे में नहीं बताया अब तुम्हारे बारे में नहीं बताया अब तुम्हारे ऐसा करू यहां से बिदेश भाग जाओ और तभी दोनों मा बेटी वहां से बिदेश भाग जाती है अब वह वाग कर जपान चली जाती है अब वहाँ पर वह घूम रही होती है तभी उसकी बेटी कहती है मा हमें मुझे बहुत जोरों की भूख लग रही है तभी एक आदमी सामने से आ रहा होता है अब उसकी बेटी कहती है अरे देखो कोई अंकल आ रही है आप उनसे कुछ मांग लीजी मा तभी वह कहती है ठीक है बेटा तभी वह कहती है प्लीज हमने बहुत दुनों से कुछ नहीं खाया हम भूख के मारे तड़प रहे हैं प्लीज हमें कुछ खाने को दीजीए तभी वह उसकी बेटी कहती है अरे मा हम जपान में हैं आप कैसे बात कर रही हो जपानी बोलो ना तभी वह कहती है ठीक है तभी वह आदमी हसने लगता है और कहता है अरे ऐसा बोलो ना कि भूख लगी है चलो मेरे साथ मेरे घर पर अब गोपी कहती है ठीक है तभी गोपी उसके घर पर चली जाती है अब गोपी अपनी पूरी कहा मैं इसके वएसे बहुत दुखी हूँ, मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है, पर मैं अपने बेटे के वएसे बहुत दुखी रहता हूँ तबी गोपी कहती है, अरे आप चिंता मत कीजी, आज से आपका बेटा नहीं मेरा बेटा है गोपी अक्षू और कायरप का बहुत ख्याल रखती है और उनको प्यार से अपने बच्चे की तरह पालती है तब यह देखकर वह आदमी बहुत कुछ होने लगता है और वह दीरे दीरे गोपी से प्यार करने लगता है तब कुछ दिन बाद वह उससे साधी कर लेता है अब सारा परिवार बहुत खुश हो जाता है तो दोस्तों ये थी आज़ी कहानी कैसी लगी हमें कमेंट्स में लेकर जरूर बताना वीडियो पसंद आए हो तो शियर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बघल वाला बेल आइकन जरूर प्रेस कर दी